नमस्कार, आप देख रहे हैं News4Nation और मैं हूं सांत्वना आपके साथ। मुख्यमंत्री नीतीश कुमार प्रधानमंत्री पद के दावेदार हैं, इसमें कोई शक नहीं है। ये कहना आरजेडी और जदयू का नहीं बल्कि bihar Congress के नए प्रदेश अध्यक्ष akhilesh prasad singh का है, जो Congress लगातार मुख्यमंत्री नीतीश कुमार के प्रधानमंत्री पद की दावेदारी को लेकर चुप्पी साधकर bihar में बैठी हुई थी। आज उस Congress ने bihar की सियासत में पलटी मार दी है। Congress के मुख्य नेता राहुल गांधी इन दिनों भारत जोड़ो यात्रा पर है, जहां वो भारत के विभिन्न राज्यों से होकर पद यात्रा कर रहे हैं। लेकिन bihar में Congress की स्थिति बिल्कुल भी उलट है, जो महागठबंधन दल की घटक दल है और आज मुख्यमंत्री नीतीश कुमार की तारीफों के पुल बांधते नहीं थक रही। अखिलेश प्रसाद सिंह ने बड़ा बयान दे दिया है, जिसके बाद bihar की सियासत में खलबली मचनी तो तय है। अब Congress को पलटी मार बताया जा रहा है। दरअसल उन्होंने कहा कि नीतीश कुमार के पीएम पद के लिए योग्य होने पर कोई सवाल नहीं उठा सकता, लेकिन नीतीश कुमार ने पहले ही इस पर अपना बयान दे दिया है। दरअसल अखिलेश सिंह ने इशारों में यह बात जरूर कह दी कि नीतीश कुमार दावेदार हैं। bihar Congress खुले तौर पर नीतीश कुमार को पीएम पद का दावेदार मानती है, लेकिन विपक्ष की ओर से पीएम पद का कैंडिडेट नहीं। अखिलेश प्रसाद ने आगे कहा कि 5 जनवरी से भारत जोड़ो यात्रा bihar राज्य में चल रही है। इसकी शुरुआत राष्ट्रीय अध्यक्ष मल्लिकार्जुन खड़गे ने bihar आकर की। उन्होंने बताया कि अभी तक 110 किलोमीटर की यात्रा पूरी हो चुकी है। bihar Congress के प्रदेश अध्यक्ष ने कहा कि आज भी लोगों की भीड़ इस यात्रा से जुड़ रही है। राहुल गांधी को जनता का समर्थन मिल रहा है। अखिलेश प्रसाद ने कहा कि यह Congress की गैर राजनीतिक यात्रा है, लेकिन इस यात्रा का लाभ Congress को मिल रहा था। इसका फायदा 2024 के लोकसभा चुनाव में देखने को मिलेगा। Congress प्रदेश अध्यक्ष ने बताया कि प्रियंका गांधी और राहुल गांधी को bihar में हो रही यात्रा के समापन समारोह में शामिल होने के लिए patna आने का निमंत्रण भेजा गया है। उस समय Congress की ओर से एक बड़ी रैली का आयोजन किया जाएगा। अखिलेश सिंह ने आगे बताया कि राहुल गांधी की लोकप्रियता के कारण बीजेपी घबराई हुई है। उन्होंने कहा कि बीजेपी इसी से घबराकर Congress के खिलाफ बयानबाजी कर रही है। उन्होंने कहा कि राहुल गांधी को bihar आने से बीजेपी को काफी नुकसान होगा। अखिलेश प्रसाद सिंह ने कहा कि हमारी पूरी कोशिश है कि राहुल गांधी bihar आए। bihar के राजनीतिक गलियारों में मुख्यमंत्री नीतीश कुमार को पीएम पद का उम्मीदवार बनाने की चर्चा काफी तेज है, जहां आरजेडी और जदयू दोनों मिलकर उन्हें पीएम पद का उम्मीदवार बनाना चाहती है। लेकिन नीतीश कुमार ने यह पहले ही साफ कर दिया है कि वो इस लालसा में नहीं है और ना ही उनकी ऐसी कोई इच्छा है, वो पीएम पद की रेस में ही नहीं है। लेकिन वहीं दूसरी तरफ अब bihar Congress भी मुख्यमंत्री नीतीश कुमार को पीएम पद का दावेदार ठहरा रही है और खुले तौर पर bihar Congress ने भी मुख्यमंत्री नीतीश कुमार को दावेदार बता दिया है। देखना यह है कि आने वाले दिनों में इस चर्चा से बीजेपी को कितना नुकसान पहुंचता है या कितना फायदा होता है और आने वाले दिनों में bihar की राजनीति का रुख किस तरफ होता है। फिलहाल के लिए इस अपडेट में इतना ही। नमस्कार।